नमस्कार दोस्तों, बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को अयोध्या में हमने देखा कि कैसे प्राण प्रतिष्ठा संभव हो पाया है। केवल राम मंदिर से ही पूरी अयोध्या की कायाकल्प हो रही है। क्योंकि अगर राम मंदिर नहीं बनता तो आज अयोध्या का कायाकल्प संभव नहीं था। आज अयोध्या में भगवान श्री राम के मंदिर के वजह से आज पूरी अयोध्या की कायाकल्प हो रही है और एक से एक बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम हो रहा है। हमने इसी चैनल पर अयोध्या से जुड़ी कई बेहतरीन वीडियोस बनाए, जिसमें एक से एक बड़े बड़े और नए नए परियोजनाओं को मैंने चिन्हित कर आपको बताने की कोशिश करी है। आज से फिर इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण और कुछ बड़े और कुछ नए परियोजनाओं पर चर्चा करेंगे और देखेंगे कि आने वाले वक्त में अयोध्या में और कौन-कौन से बड़े और महत्वपूर्ण परियोजना पर काम होंगे। तो देरी ना करते हुए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो छोटी है तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और ठीक लगे तो वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर दोस्तों में भी शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
Let's go.
Ayodhya की पहली परियोजना है नव्य अयोध्या ग्रीनफील्ड टाउनशिप परियोजना। नव्य अयोध्या जो बेसिकली एक ग्रीनफील्ड स्मार्ट सिटी है, जो एक रिवर सेंट्रिक सिटी के तर्ज पर विकसित किया जाना प्लान किया गया है। पूरा नव्य अयोध्या रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग चौदह सौ एकड़ में फैला होगा, जिसे एक वैदिक थीम पर विकसित करने का प्लान तैयार है। क्योंकि यह रिवर सेंट्रिक सिटी के तर्ज पर विकसित होगा, इसीलिए बताया जाता है कि यह एक रामायण काल वैदिक सिटी थीम पर विकसित होगा। सभी इंफ्रास्ट्रक्चर वर्ल्ड क्लास और राम मंदिर के तर्ज पर सभी बिल्डिंग्स तैयार होंगी। इस चौदह सौ एकड़ को चौदह अलग अलग सेक्टर्स के रूप में विकसित किया जाना प्लान किया गया है, जो फिलहाल आप वीडियो के माध्यम से भी देख पा रहे हैं। यही पूरा नव्य अयोध्या टाउनशिप का डिज़ाइन है, जिसे आने वाले वक्त में हो सकता है कि इसके चेंजेस किए जाएं, बट फिलहाल जो डिज़ाइन तैयार की गई है वही इसकी ओरिजिनल डिज़ाइन है, जिसके आधार पर इसे विकसित किया जाएगा। अब देखना दिलचस्प होगा कि नव्य अयोध्या जो कि विजन ट्वेंटी फोर्टी सेवन का हिस्सा है, उसे कब तक पूरी तरह से बनकर तैयार कर दिया जाएगा। देखते हैं आने वाले वक्त में क्या होता है। फिलहाल ये रहे इसके मास्टर प्लान्स और ये रहे पूरे ब्यौरे। आप इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं और लोगों को शेयर भी कर सकते हैं। अयोध्या का दूसरा बड़ा और महत्वपूर्ण परियोजना है Central Institute of Plastic Engineering and Technology Centre, यानी कि शॉर्ट फॉर्म में इसे C I P E T भी कह सकते हैं। हम सभी को पता है कि आज अयोध्या में श्री राम मंदिर की वजह से युद्ध स्तर पर डेवलपमेंट्स के काम हो रहे हैं, लेकिन बहुतों का मानना है कि राम मंदिर से अयोध्या में टूरिज्म तो बढ़ेंगे, रोजगार के अवसर भी खुलेंगे, पर अयोध्या में एजुकेशन का क्या, हेल्थ का क्या? तो मैं आपको बता दूं, इसी का मुंह बंद करने के लिए C I P E T का लॉन्च किया गया, यानी कि शुरुआत करी गई है। जल्द ये कॉलेज यहाँ पे बनकर तैयार होगा। क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका अनाउंसमेंट किया है, तो ये भी संभव होगा कि आने वाले वक्त में C I P E T यानी Central Institute of Plastic Engineering and Technology Centre से जल्द से जल्द ओपन होगा। ऐसे में कहीं ना कहीं अयोध्या में एजुकेशन के लिए बेहतर वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ कॉलेजेस भी ओपन किए जा रहे हैं। वहीं चंद महीनों पहले ही आपने सुना होगा कि प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा Raj Rishi Raja Dasharath autonomous state medical college जो कि अयोध्या में बनाकर कंप्लीट किया और अयोध्या वासियों के लिए समर्पित भी किया। ऐसे में यह जवाब उनके लिए जिनका कहना है कि राम मंदिर से रोजगार नहीं मिलेगा, एजुकेशन और हेल्थ का क्या, उसके लिए यह काफ़ी अच्छा जवाब है। इसके अलावा आज अयोध्या में गुप्तार घाट से राजघाट तक कॉन्क्रीट बिछाया जा रहा है, जो स्मार्ट सिटी और ब्यूटिफिकेशन परियोजना का एक हिस्सा है। इसके अलावा Vashishtha Kunj residential housing project भी शुरू हो चुकी है। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन बिल्डिंग पर भी काम चल रहा है। राम की पैड़ी पर विजिटर गैलरी ओपन होने की बात कही जा रही है और लखनऊ अयोध्या हाईवे को चौड़ीकरण करने की भी बात शुरू हो चुकी है। मतलब सिंपल लैंग्वेज में कहूँ तो अयोध्या मोदी जी और योगी जी की लीडरशिप में लगातार कायाकल्प हो रहा है और हमारा वीरान पड़ा अयोध्या आज भव्य और सुंदर बन रहा है। भव्य और सुंदर कैसे हुआ? क्योंकि आज अयोध्या में सड़कें चौड़ी हो गई है, सड़कों पर इलेक्ट्रिक बसें दौड़ रही है, ayodhyadham जंक्शन खूबसूरत हो गया है, सेमी हाई स्पीड ट्रेन शुरू हो गई है, नया एयरपोर्ट बनकर तैयार है, लखनऊ और आसपास के शहरों से हेलीपैड की भी सुविधाएं धीरे धीरे शुरू हो रही है। अयोध्या का दूसरा रेलवे स्टेशन जो कि अयोध्या कैंट है, इससे भी रेनोवेशन करने की तैयारियां चल रही है। एक सौ पैंसठ एकड़ में सोलर सिटी भी बन रहा है। गुप्तार घाट के पास एक भव्य फाउंटेन ओपन होने वाला है। वहीं आने वाले वक्त में दुनिया की सबसे ऊंची स्टैचू भगवान श्री राम की भी यहीं पे ओपन होने वाली है। मतलब जिस अयोध्या को हम सिर्फ बाबरी मस्जिद और राम मंदिर कॉन्फ्लिक्ट की वजह से जानते थे, आज हम अयोध्या को एक स्पिरिचुअल सिटी, वैदिक सिटी, भगवान श्री राम के मंदिर की वजह से आज जानते हैं और यह पूरी दुनिया में ऐसे ही प्रचलित हो रही है। ऐसे में देखते हैं आने वाले वक्त में ये हमारा सुंदर सा अयोध्या कितना भव्य और कितना दिव्य हो पाता है। फिलहाल मोदी जी और योगी जी का सपना है कि अयोध्या को भव्य बनाया जाए, सुंदर बनाया जाए और दुनिया की सबसे बड़ी स्पिरिचुअल सिटी बनाया जाए और इसी के हिसाब से यहाँ पे तेज़ी से रफ्तार से काम भी चल रहा है। देखते हैं आने वाले वक्त में कब तक अयोध्या का पूरी तरह से कायाकल्प हो पाता है। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, Jai Sri ram, जय भारत।